नमस्कार, न्यूज़ फ्लैश में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबरों की ओर। मकराना सीओ सर्किल के गच्छीपुरा थाना अंतर्गत ग्राम रानी गांव में तीन दिन पहले खेत की मेड़ पर दो नाबालिगों पर ककेड़ा तोड़ने ले जाने की बात को लेकर बंदूक से फायर कर दिया, जिससे एक नाबालिग की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरा घायल हो गया। पुलिस ने नाबालिग के शव का मेडिकल बोर्ड से मकराना हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम करवाने के बाद शव परिजनों के सुपुर्द कर दिया। पुलिस ने परिजनों की रिपोर्ट पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार थानाधिकारी गिरिराज कुमार ने बताया कि रानी गांव में इंदौली नाड़ी में निवास कर रहे शंकर बन बागरिया ने सूचना दी कि उसके पुत्र पेपा उर्फ पेपो उम्र 16 साल, फूलाराम उम्र 17 साल नाड़ी के पास ककेड़ा तोड़ रहे थे कि मंगलपुरा के नारायण और सुल्तान दोनों पुत्र हनुताराम बन बागरिया ने दोनों बच्चों को ककेड़ा तोड़ने से मना किया। दोनों वहां से पैदल नाड़ी की ओर रवाना हो गए, लेकिन नारायण बन बागरिया ने अपने भाई के साथ मिलकर दोनों बच्चों पर बंदूक से फायर कर दिया, जिससे पेपो की मौके पर ही छर्रा लगने से मौत हो गई और आगे चल रहा फूलाराम भी पेपो के आसपास होकर आए छर्रा लगने से घायल हो गया। दोनों आरोपी शराब के नशे में थे। घटना सायं करीब चार बजे की है, लेकिन पुलिस को सूचना साढ़े छह बजे मिली और पुलिस ने मौके पर पहुंचकर नाबालिग पेपो का शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मकराना हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम करवाया गया। शव परिजनों को सौंपे जाने के बाद परिजनों की रिपोर्ट के आधार पर पुलिस बारीकी से मामले की जांच कर रही है। थाना अधिकारी गिरिराज कुमार ने बताया कि जांच के बाद ही आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद हत्या का खुलासा किया जाएगा।